नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। आज इस वीडियो में हम बात करेंगे Hindunewyear के बारे में कि ये कब मनाया जाता है, और इसके साथ साथ हम ये भी देखेंगे कि इंडिया की जो अलग अलग states हैं वहाँ पे newyear को कब मनाया जाता है, कौन से मंथ में मनाया जाता है और किस नाम से मनाया जाता है। काफ़ी नई चीज़ें आपको इस वीडियो में सीखने को मिलेंगी। वीडियो को अंत तक देखिएगा, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब अवश्य करिएगा। Politics, economy, GK, geography, science, environment, technology की तमाम वीडियोज़ को देखने के लिए एक बार हमारी Playlists को जरूर चेक करिएगा। और पूरी दुनिया में फर्स्ट जनवरी को newyear क्यों मनाया जाता है, इसको मैंने एक अलग वीडियो में कवर किया है, उसको भी जरूर देखिएगा, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं। देखिए, Hindunewyear जो है उसको chaitra month, जो कि हिंदू कैलेंडर के हिसाब से एक महीना होता है chaitra मास, chaitra month, उसके shuklapaksh के पहले दिन मनाया जाता है, जो कि जनरली आता है मार्च और अप्रैल में। तो ये डायरेक्ट सवाल पूछा जा सकता है, आपने ध्यान रखना है कि जो Hindunewyear है उसको कब सेलिब्रेट किया जाता है इंडिया में। chaitra मास के shuklapaksh के पहले दिन सेलिब्रेट किया जाता है Hindunewyear, और वो कब पड़ता है, मार्च टू अप्रैल। देखिए, भारत के अलग अलग क्षेत्रों में इसको अलग अलग नाम से जाना जाता है और अलग अलग कस्टम्स हैं, अलग अलग तरीके से इसको सेलिब्रेट किया जाता है। नॉर्थ इंडिया की बात करें तो नॉर्थ इंडिया में newyear कोइंसाइड करता है विद बैसाखी, जो कि एक हार्वेस्ट फेस्टिवल होता है। महाराष्ट्र की बात करें तो वहाँ पे गुड़ी पड़वा होता है। साउथ इंडिया की बात करें तो उगाड़ी और पुथांडू होता है। ओडिशा की बात करें तो महाविषुबा संक्रांति होता है। गुजरात में newyear जो है उसको दिवाली के एक दिन के बाद ऑब्जर्व किया जाता है और इसको बोला जाता है बेस्तु। अब जो Hindunewyear है ये सिग्निफाई करता है अराइवल ऑफ स्प्रिंग, और इसको ऐसा समझा जाता है कि ये वो समय है जब नई बिगनिंग होगी, नई शुरुआत होगी, ग्रोथ होगी, प्रॉस्पेरिटी आएगी। लोग अलग-अलग रिचुअल्स, प्रेयर्स और फेस्टिव एक्टिविटीज़ करके अपने नए साल की शुरुआत करते हैं ऑस्पिशियस नोट के साथ। घरों को साफ किया जाता है, डेकोरेट किया जाता है, नए कपड़े पहने जाते हैं, स्पेशल डिशेस प्रिपेयर की जाती हैं, ट्रेडिशनल स्वीट्स जो हैं उसको शेयर किया जाता है अपने दोस्तों के साथ, फैमिली के साथ, लव्ड वंस के साथ, और इस प्रकार से अपने newyear को सेलिब्रेट किया जाता है। अब अगर हम अलग अलग states की बात करें तो सबसे पहले बात करते हैं उगाड़ी या युगाड़ी के बारे में। उगाड़ी या युगाड़ी इसको कर्नाटक, तेलंगाना और आंध्र प्रदेश में सेलिब्रेट किया जाता है। अगेन chaitra month में सेलिब्रेट किया जाता है। यहाँ पे बड़ी एक खासियत क्या है इसकी कि इसमें जागरी और नीम फ्लावर्स को डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है। अब आप देखो, जागरी मीठी होगी, नीम फ्लावर जो है वो कड़वा हो गया है ना। आपने सुना होगा नीम का पत्ता कड़वा है, तो जागरी स्वीट हो गई, नीम का पत्ता कड़वा हो गया। तो ये दोनों चीज़ों को सेलिब्रेट किया जाता है। क्यों? क्योंकि ये सिंबॉलिक है to sharing both sweet and bitter experiences of life. देखो, बड़ी ज़बरदस्त चीज़ है। जीवन जो है ना वो कभी पॉजिटिव नहीं हो सकता। जीवन एक वेव की तरह होता है, पॉजिटिव भी है, नेगेटिव भी है, पॉजिटिव भी है, नेगेटिव भी है।
तो यहीं पे ये बात सिंबलाइज करती है कि यहाँ पे जागरी भी दी जा रही है और यहाँ पे नीम भी दिया जा रहा है। तो यहाँ पे स्वीट एक्सपीरियंस जो है लाइफ का उसे भी शेयर किया जा रहा है, लेकिन यहाँ पे जो बिटर एक्सपीरियंस है उसे भी शेयर किया जा रहा है। ये होती है लाइफ। जब आप इसको एक्सेप्ट कर लो कि पॉजिटिव के साथ साथ नेगेटिव होगा ही होगा, जहाँ पे राम है वहाँ पे रावण होगा, जहाँ पे कंस है वहाँ पे कृष्ण होगा ही होगा, जहाँ पे कैटायन है साइंस की भाषा में वहाँ पे एनायन होगा ही होगा। यानी जहाँ पर भी पॉजिटिव होगा वहाँ पे नेगेटिव होगा ही होगा। तो लाइफ में जो व्यक्ति ये बोलता है कि मैं पॉजिटिव ही रहता हूँ या मैं पॉजिटिव ही रहना चाहता हूँ, तो ये दोनों ही किस्म के जो लोग हैं ये क्या हैं, ये इल्यूजन है। पॉजिटिव और नेगेटिव जो है वो इल्यूजन है। तो ये जो पॉजिटिव नेगेटिव का झोल है इसमें तुम्हें क्या बनना चाहिए, इसमें तुम्हें शून्य बनना चाहिए, जैसे कि शिव है, समझ रहे हो ना। जैसे मान लो समुद्र मंथन हुआ, समुद्र मंथन में अमृत भी निकला, लेकिन उसके साथ साथ क्या निकला, विष भी निकला, जिसको हलाहल बोला गया। हलाहल को हमारे भगवान शिव ने पिया। तो शिव क्या बताता है, शिव बताता है कि मैं शून्य हूँ, मेरे लिए देवता और राक्षस दोनों बराबर हैं। तो वैसे ही हमारा जीवन है, जो व्यक्ति अपने आप को शून्य समझ ले वो व्यक्ति कामयाब है और कभी भी किसी प्रकार की प्रॉब्लम उसको नहीं आती है। बाकी अगर कोई पॉजिटिव पॉजिटिव ही करता रहे तो वो इल्यूजन है, कभी भी लाइफ पॉजिटिव नहीं हो सकती है। तो यही चीज़ यहाँ पे सिंबलाइज की जा रही है कि जागरी के साथ साथ आपको नीम भी दिया जा रहा है। बताया जा रहा है कि जागरी क्या होगी, स्वीट, लेकिन नीम क्या है, बिटर, और यही दोनों मिलके क्या बनाते हैं, लाइफ। नेक्स्ट आता है गुड़ी पड़वा। गुड़ी पड़वा जो है उसको chaitra month में ही सेलिब्रेट किया जाता है हिंदू कैलेंडर के हिसाब से, और उसको कहाँ सेलिब्रेट किया जाता है, महाराष्ट्र में। यहाँ पे जो हमारी एंट्रेंस होती है घर की, उसके राइट साइड में गुड्डी, गुड्डी होती है ना, गुड्डी जो है उसको हैंग किया जाता है, तो इसका नाम वहाँ से पड़ा गुड़ी पड़वा। अब देखो ये जो है ना गुड्डी, गुड्डी या गुड़िया जैसे होती है गुड्डी वो, तो गुड्डी जो है इसको क्या किया जाता है, इसको एक बड़े से बैम्बू के टिप पे ब्राइट येलो कलर पहना के इसको मतलब वहाँ पे टाई किया जाता है। यहाँ पे कॉपर पॉट प्लेस किया जाता है और यहाँ पे शुगर गार्लैंड जो है वो भी इसको यहाँ पे पहनाया जाता है। तो इस हिसाब से यहाँ पे ये सेलिब्रेशन होती है गुड़ी पड़वा की। फिर आती है बैसाखी। बैसाखी जो है ये पंजाब का newyear है, इसको पंजाब में newyear की तरह सेलिब्रेट किया जाता है। ये अप्रैल के महीने में आता है और यहाँ पे परफॉर्मेंस भी काफ़ी होती हैं, जैसे फोक डांस है यहाँ का, भांगड़ा है, गिद्दा है, ये सब यहाँ परफॉर्म किए जाते हैं। फिर आता है पुथांडू। पुथांडू जो है ये तमिल newyear है, ये अप्रैल के महीने में ही सेलिब्रेट किया जाता है और इसको सेलिब्रेट किया जाता है मंगा पछादी प्रिपेयर करके। अब देखो मैं तो साउथ का नहीं हूँ तो हो सकता है कि मेरी प्रोनाउंसिएशन गलत हो, अगर गलत हो तो आप मेरे को करेक्ट कर सकते हो कमेंट बॉक्स में।
और I am sorry अगर मेरी प्रोनाउंसिएशन गलत हो तो, लेकिन आप यहाँ पे स्पेलिंग तो पढ़ ही रहे हैं। तो ये एक ट्रेडिशनल फूड होता है जो कि प्रिपेयर किया जाता है पूथांडू में, जो तमिल न्यू ईयर होता है। तो अब यहाँ पे आप देखो पी से आ गया पूथांडू और पी से क्या आ गया पच्छादी। तो ये आपने याद रखना है कि पी से पुथांडू तमिल न्यू ईयर होता है, जहाँ पे पी से पच्छादी, मंगा पच्छादी नाम का एक जो ट्रेडिशनल फूड है उसको प्रिपेयर किया जाता है। फिर आता है बोहाग बिहू। अब ये क्या होता है, ये आसमीज़ न्यू ईयर है, असम का न्यू ईयर है और यहाँ पे परफॉर्मेंस होती है फोक डांस की, बिहू की, और यहाँ पे जो बफे है उसको दिया जाता है। तो इस प्रकार से इसे सेलिब्रेट किया जाता है। बोहाग बिहू आसमीज़ न्यू ईयर है। फिर आता है पोहला बोईशाख। अब देखिए ये बंगाली न्यू ईयर है, ये नाम से पता चल रहा है बोईशाख, जो ये बंगाली ही होगा, है ना। वैसे आप इसे ऐसे भी याद रख सकते हो, जैसे बी से बंगाल आ गया और बी से बोईशाख आ गया, पोहेला बोईशाख, ये बंगाली न्यू ईयर है और यहाँ पे स्वीट्स बनाए जाते हैं और ऐसे करके इसको सेलिब्रेट किया जाता है। फिर आता है बेस्तु वरस। बेस्तु वरस जो है ये गुजरात में सेलिब्रेट किया जाता है डे आफ्टर दीपावली। और जो राजस्थान में मारवाड़ीज होते हैं ये भी अपना जो न्यू ईयर है उसको दीपावली के ड्यूरिंग ही सेलिब्रेट करते हैं। फिर आता है विशु। विशु जो है ये मलयाली न्यू ईयर है और ये केरल में सेलिब्रेट होता है in the month of April. फिर आता है लोसुंग। लोसुंग जो है ये सिक्किमीज न्यू ईयर है जो कि दिसंबर के महीने में पड़ता है, एंड ऑफ हार्वेस्टिंग में इसको सेलिब्रेट किया जाता है और इसकी सेलिब्रेशन में छम डांस परफॉर्म किया जाता है, लोसुंग। फिर आता है नवरेह। नवरेह जो है ये कश्मीरी न्यू ईयर होता है और इसको चैत्र महीने में सेलिब्रेट किया जाता है। एक आता है नवरोज़। नवरोज़ जो है वो पारसियों से रिलेटेड है और इसको मैंने काफ़ी अच्छे से एनिमेशन के माध्यम से कवर कराया है, इसको ज़रूर देखिएगा, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा। फिर आता है चेती चंद। चेती चंद जो है ये सिंधी न्यू ईयर है जिसको चैत्र महीने के दूसरे दिन जो है सेलिब्रेट किया जाता है और ये ऑनर करता है बर्थ ऑफ झूलेलाल को। तो ये हैं हिंदू न्यू ईयर और इसके साथ साथ इंडियन states के अलग अलग अपने न्यू ईयर जो कब सेलिब्रेट करते हैं और उसको क्या कहते हैं। तो ये इस लेक्चर का एनालिसिस था। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी हो। अगर आपको अच्छी लगे तो लाइक करेगा, शेयर करेगा। Politics, economy, GK, geography, science, environment, ecology के तमाम वीडियोस को देखने के लिए एक बार हमारी प्लेलिस्ट को जरूर चेक करिएगा। जीके CurrentAffairs और GK Tricks के ऐसी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।